रेस्ट करने से बोर हो गए हो क्या। जोईन करने के लिए सोच रहे हो अच्छी बात है। तेंकि यू सर। तुम्हें अपने टेस्ट की रिपोर्ट देनी होगी। क्योंकि रिकॉर्ड के लिए उसे सम्मिट करना ज़रूरी है। फिर परसूं से जोईन कर लेना, ओके। सर, कैसे टेस्ट मुझे कोई इंफोर्मेशन दी नहीं है। देखो यह और सबको पता नहीं है। सी, अगर यह एक एक एक्सिडेंट था, तो फिटनेस टेस्ट करना ज़रूरी है। जब ऐसी सिचुएशन आती है, जिसमें मामला नियर टू डेथ पहुच जाता है, तो ऐसे टेस्ट ज़रूरी होते हैं। सर, चार मेने हो गये हैं, और डॉक्टर के कहने पर ही मैं डूटी जॉइन कर रहा हूं तो… नो, कुमार, ये तो एक फॉर्मेलेटी है, हम सब अच्छी तरह से जानते हैं कि तुम ठीक ठाक हो, बस एक फॉर्मेलेटी है ये, प्लीज डूइट, ओके सरु अरे, इसका तो रोज का नाटकी है, तुम्हारे पती के साथ भी तो हो चुका है न, वो सुद्रा क्या, और इसको देखो, इसका तो दिमाग ही कहीं और चला गया है, इसको कुछ समझ भी नहीं आ रहा, अरे तू समझाना अपने पती को दीदी, ये उनकी प्रॉब्लम नहीं है, उस लड़की का क्यारेक्टर ही कुछ गड़बड है, ए, ज्यादा बोल मत, पहले अपने पती को काबू रखने के लिए बोल, अरे अच्छा बस करो, क्या चाहिए सर, इंस्पेक्टर कुमार, डॉक्टर से मिलना सर, आप वहाँ बैठ जाएए न, हम बुलाते हैं सावित्री बेहन, पहले आप अपने पती को समझाएए, ऐसे सपोर्ट मत कीजिए, उससे कहिए कि किसी औरत के उपर हाथ ना उठाए, उन्हें अच्छे से समझाएंगी तो वो समझ जाएंगे, और आप दोनों ऐसे आपस में जखकरना बंद कीजिए, बिल्कुल ठीक के र मैं अधिती बोल रही हूँ, किसी पेशिन को अपॉर्मेंट दी है क्या, ओ, ऐसा है, ठीक है, आप लोग जाएए, ठीक है, ठीक है, मैं अबतुर का इंस्पेक्टर हूँ, तीन महने पहले एक मेजा एक्सिदेंट हुआ था, जिसके लिए साइक्सिद्रिस से मिलने के लिए, मैं समझा नहीं, इंसिदेंट, हाइड रॉमेंटिक, नियर डेथ इंसिदेंट, ओ, सॉरी, जुबान फिसल गई थी, तीन महने हो गय, आप आल राइट नाओ, फॉमालिटीज के लिए बोल रहे थे, इसलिए ओफिशेली, फॉमालिटीज, देखिए, आप आप आल राइट नाओ, बाकी के आप साइकाट्रिस्ट है क्या, आप मनोचे किट सक है क्या, जी नहीं, शुरुवात ही बिल्कुल गलत रही है, it's not a good thing, मैं पहले आपसे माफी माँगना चाहती हूं, अगर मैंने कुछ गलत कहा हो तो, नहीं, कोई बात नहीं, it's okay, ठीक है, आखरी मोवी कौन से देखी थी कमाल है, मैं पिछले तीन मेने से बेट पर लेटाओं, यह सवाल मुझे पूछने लाइक है, नहीं, लेकिन आजकल के पेशिंस, ज्यादे तर फिल्म में देखना पसंद करते हैं, अगर फिल्म पसंद नहीं आई, तो सोच आते हैं, पिछले साल मुझे टाइफोईर हो गया इसे बहुत हेल्प करेगा, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मैं कप ठीक होँगा, इन सब बातों से माइंड डिस्ट्रेक्ट हो जाएगा, इसलिए कह रही हूँ, आपने पढ़ा ही कहां की है, सेर्टिफिकेट का कला जरक्स है, औरिजनल बैंक में है, लोन चल रहा है न, ओके, आपने जो पूछा वा बिल्कुल सही है, इसमें सॉरी क्या बोलना, ने ने, आप सॉरी क्यों बोल रहे हैं, आप इस वक्त युनिफॉर्म में नहीं है, अगर किसी ने आपका आइडी पूछ लिया, आप तो आप उसे दिखाएंगे नहीं क्या, तो फिर तो आपको सॉरी कहना ही पड़ेगा, आपके अंदर अभी डर है, सॉरी मैं समझा नहीं, अभी आपके अंदर उस इंसिडेंट का खौफ है, डर लगता है, अभी आपके लिए ड्यूटी जॉइन करना ठीक नहीं है, इस नॉट पॉसुबल, थोड़े और दिन के ट्रीटमेंट के बाद जॉइन कर लेना, आप कैसे कह सकती है, कि मेरे अंदर डर है, मैं डॉक्टर हूँ, और आप पेशिंट है, मैं आपके बारे में आपसे बहतर समझ सकती हूँ, पागलों के डॉक्टर की तरह बात कर रही हैं आप, जरा एक बर अपने डिगरी दिखाईए, कितना एगो है तुम्हें, अगर मु कितना कुस्सा आता है आपको, और जितना ज्यादा कुस्सा उतना ज्यादा डर, बंद करो अपनी बक्वास, सोरी, गेंडे का बच्चा है, मारो तो अपने हाथ में चोट लगती है, जो पी रहे हो, शराब नहीं, पानी है, सिरियसली कह रहा हूँ, पानी पी कर ऐसे रेक्शन दे रहो, शर्म की बात, आओ हमारे साथ, बैठ जाओ और मोड बना लो, कितनी हिम्मत है उस मेंटल में जो मुझे देख रहे सा कह रही है, कौन से मेंटल की बात कर रहे हो, और कौन, वही साइको डॉक्टर, यह क्या है यार, मैंने पहले ही कहा था, कि हम नेक काम करते समय डॉक्टर की बात नहीं करेंगे, उसकी बात कता ही नहीं करेंगे, कसम खाय था कि नहीं, बेवडों के लिए कसम क्या माहिने रखती है, यह कहने के लिए तुम्हे भी नशे में होना चाहिए, भूल रहे हो तुम, अरे बताओ ना इसे, अरे जाने दीजिए भाई, साहब जो बोल रहे हो, वो बोलने दीजिए, एकात काम पढ़ रहा है क्या, नहीं है ना हमारे पा मैंने, मैं जाकर देखता हूँ, ऐसे को तो कट देना चाहिए, कोई इज़त ही नहीं दे रहा, इंस्पेक्टर सही, यह बताइए, आपको कोई लड़की डरपो कहे, तो आपको कैसा लगेगा, क्या, ऐसा कहा उस डॉक्टर ने, जैसा उसने बोला, वैसा ही बोलके करिप्ट, गुदनलाइट, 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 गुसा हो गये, अरे गुसा होने की किसको परवा है, वो तो भॉटली उठाकर ले गया, यह लेकिन भाई, आप कैसे मेंटल सर्टिफिकेट पासट करवा कर ले आए, वह मेंटल सर्टिफिकेट नहीं साइक्याट्रिस्ट वेल्यूएशन है वही तो पूछ रहा हूं आप पास कैसे हो गया है दूसरे किसी को मत बताना मैंने डी एसपी सर को बोला तो उन्होंने दूसरे किसी डॉक्टर को हायर करके पास करवा कर दिया है किसी पागल की बातों म काश हो गया काड लो सब्सक्राइब टोटल हुआ है तो काश सपे नहीं हो पाइगा कुछ और करीट ला है अब टूसरे किसी इन्होंने आपको पांच रुपर कंदी है यह जा कर लेती हूं सर्व इस ओके आप हजारों लोगों को जीने की सही रहा दिखा दे है अरे पाप रहे इतना फेमस हूं यह पता ही था मुझे दरसल बात यह है कि मैं भी इस फील्ड से रिलेटेड हूं तो मेरे लिए आपके इंफिरमेशन रखना भी बहुत ज़रूरी है सही का आपने तो आप कभी क्लास में आई है हाँ आई हूं लगभग तीन महीने पहले रियली लेके नापके यहां जो लेक्चर दिया चाता है मुझे उस पर भरोसा नहीं है एंकरेजमेंट तो मिलती है पर वदलाव की उमेद नहीं होती और यह बात मैं आपको पूरे दावे के साथ कह सकती हूं ओ थैंक यू चलता हूं सर उस दिन आप मेरा पीछा कर रहे थे किसी ने आपको गलत इंफर्मेशन दी थी सर मुझे कुछ भी पता नहीं था सर उसके लिए आपने मुझे अंदर करके बहुत टॉर्चर किया सर इस बार मुझे छोड़ दीजिए सर अचा तो तुझे छोड़ दें क्या इस बार तेरी पिटाई थोड़ी कम होगी कम पीटेंगे टेंशर मतले हाँ सर वाड़न रोड पांच मिनिट में आ रहा हूं मुर्थिस सर वाड़न रोड ओके सर मुर्डर है ना कोई डाउट तो नहीं है नई सर लेट नेट शूटिंग करके लोटी थी उसके साथ उसका पॉसनल बेक अप मैन भी था सर यहाँ पर जो भी फिंगर प्रिंट्स मिले है उसे टेस्ट के लिए लेब भेज़ दिया है सर उसका फोन भी नॉट रीचेबल है सर ऐसा लग रहा है रेप अटेंट केस है सर और कोई डाउट नई सर लेकिन डरेट डियाईजी का फोन है था सर डियाईजी का जी सर बड़ी सेलिब्रिटी है क्या हां सर विमसा नाम है उसको छोड़ दो बैक साइड से जाओ उठाओ क्या झाल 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 रखंगर प्रयुब जाट जाट। मैं तुम्हें रूद्टे यहाई हूँ शॉपिंग मॉल में देखा था तुम्हें वहां से फॉलो करें ज्यू अब्लीज मेरी बात पर यखिन कीजिये मेरी बात मेस्टिक कुमार ज़ो यहाँ से तुमार शॉपिंग बात क्या है क्या हो गया सर बताइये तो सहीं क्या हुआ प्लीज सर बताइये न क्या हुआ नो प्रोब्लम सर मेरा घर बगल में ही है आप एक घंटा आराम कर लिजे सब ठीक हो जाएगा ने ने ज्यादा सोचिये मत सर आएए ना सर आएए हेई अभी तुम लोग तयार नहीं हुए सब तयार हो गए है अरे टाइम काम हुआ अवह हो पापा आप भी उमारे साथ चली ना पापा आपआ को अभी बहुत काम है पेटा तो सकते चुट कर आपा चली ने प्रश मांट चली कि अटा इस तुम लोग सरार ये लो से समल हिव कर जाना फून करना औरो कि इस वक्त कौन हो सकता है आप तो वही डॉक्टर है ना जिन्होंने ड्यूटी जॉइन करने से मना किया था हाँ वही हूँ और ठीक ही कहा था अगर यह ड्यूटी पर नहीं जाता तो ऐसा नहीं होता एक मिनट रुकिये रुकिये कि यह इंजेक्शन उसे लगाना होगा नहीं तो प्रब्लम और बढ़ जाएगी इसकी कोई ज़रुद नहीं वह थोड़ी देर यहां आराम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे आप चिंता मत कीजिए जाओ जाके चेक करो वह सो रहा है या उड़ गया हमारी डिपार्टमेंट को उनकी बहुत जरूरत है आप उनको किसी भी तरह से अच्छा कर दीजिए मैडम कुमार कुमार ए एक बार बोला समझ में नहीं आता चलो जाओ यहांसे इंजेक्शन लगवालो मैं चली जाओंगे क्या गुर्रियो हो कि यह नहीं है वह अब योर्षेल्फ कुमार एक सेलिब्रिटी का मर्डर हुआ है हमारे लिए हर एक मिनट कीमती है यह मामला उपर तक पहुंच चुका है हाई प्रोफाइल केस ही सर मुझे पंदरा दिन की लीव चाहिए है वाट सर कल मैं में इस्ट्रेस डिसाउडर हो गया जिस डॉक्टर के पास भेजा था उसने सही कहा था उस इंसिडेंट का खौफ अभी भी है कल जो मर्डर हुआ वो और जो मुझे मारने आया था दोनों केस एक दूसरे से सिमिलर लगते हैं हाँ सर मैं नॉमल नहीं हो पा रहा हूँ कि मुझे माफ किजीं सर आप वहां पर श्रवण है क्या इमेड़ेटली इन्फर्म करो पहली बात दिमाग फास्ट चलता है उसे कंट्रोल में लाब और उसमें इस तरह की एक्सिसाइज हेल्प करेगी तुम करो मैं आती हूँ मिले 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 जाए चोरी चोरी दिल हाए हाले हाले जग मागाए मुसकाए दिल हाए मिले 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 जाए चोरी चोरी दिल हाए हाले हाले जग मागाए मुसकाए दिल हाए दिल पे चले न कोई जोरे हो हम तब, दिल तो है उड़ता एक पंची, दिल तो बदल जाता है एक पल में, जैसे समय पल में तू ही बस तू है, सब तू है मेरा, तू है हर धड़कन, हर मौसम मेरा तू ही बस तू है, सब तू है मेरा, तू है हर धड़कन, हर मौसम मेरा आपको इसे पहले कई पेशन्ट्स मिले होंगे, फिर आप स्पेशली मेरा इतना केर कियों कर रही है कुछ लोगों को देखकर ही पता चल जाता है, कि इन्हें लाइफ टाइम हेल्प की जरूबर पड़ेगी चार दिनों में काफी अच्छे दिख रहे हैं अभी तो ट्रीटमेंट शुरू भी नहीं किया है, बहुत टाइम लगेगा, इसे ठीक करने में मेरा कुटा उस कोहे में गिर गया, मैं भी उसके उसके पीछा गिर रहा हूँ मैं गिर रहा हूँ, मैं कुट गया, मैं तेर नहीं पा रहा हूँ, वो भी कुट गया, मैं उसे बचा नहीं पाया उसे नहीं बचा पाया मिले मिले मिल जाए, चरी चरी दिल हाए, हले हले जगमागाई, मुसकाई दिल हाए, मिले मिले मिल जाए, चरी चरी दिल हाए, हुले हुले जयक्मगाई मुस्काई दिल हाई दिल ते चले न कोई सोरे ओ हम तम तिल तो है उड़ता पंछी दिल तो बदल जाता है एक पल में जैसे समय पल में तू है तू है तू है सब तू है मेरा तू है हर भरसल बोट भावे नहीं आगी तेरा आजार रो अरे बोट नस्दीकलो डूप कैका क्यों बाए आप चुपने रुप में कह रही हो न वो आजाएगा सर आज सर आज सर सर अजिश्वीचे सर सर आप आजे सर सर आप आजेंगे क्या सप्राइज है सप्राइज तो उसे बताया नहीं जाता पुलिस की गाड़ी में मैं नहीं जाओंगी चलो मेरी गाड़ी में चलते हैं यह मिस्टर रुदरन इंडियाज नंबर वन मोटिवेशन स्पीकर कई लोगों की जिंदगी बदल दी है इन फैक्ट आप लोगों ने मेरे लिए इतनी तकलीफ उठाई अगर इसके पाँ जाता तो बहुत जल्दी ठीक हो जाता मैं ऐसी मजाग कर रहा था दरहसल इसका क्लास भी confidence is believing मुझे पता है मैं पहले भी यहां आचुकी हूं कोई बात नहीं आओ न यह सच में सुरप्राइज है मेरे लिए तो फर्स टाइम है देखते हैं कैसा लगता है मैं तो बहुत बूर हो जाओंगी थोड़ा सब्सक्राइब हम दुनों साथ में बैठेंगे क्यों कि अच्छलों वाहां जाकर बढ़ते हैं आओ कि इस ओके खुद का होसला और कॉन्फिडेंस का मतलब आप सब जानते ही होंगे इसका अर्थ आप सब समझते हैं लेकिन क्या आपके पास इसे महसूस करने की इक्षमता है नहीं है इसे समझने और महसूस करने में जो फर्क है वो एक समंदर की तरह है पहले महसूस करो और फिर उसमें बदलाव लाने के लिए मेहनत करो यह काम इतना असान नहीं है आपको इस पे काबू पाना है डेडिकेशन के साथ काम करना है अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ व क्लास अटेंट की लेकिन कोई भी फाइदा नहीं हुआ बलकि मेरे सर के उपर करजा और बढ़ गया बड़ा आया हिम्मत और कोशिश कहीं बाहर दिखाओगे ना तो आगे बढ़ जाओगे चुपकर तू हम सबको बेवकूब मत बना तू सिर्फ जुट बोलता है मैं आप सब को एक बात बताना चाहता हूं कि मैं आप कोई दवाई की पुडिया नहीं बेच रहा और नहीं कोई शॉटकट सिखाता हूं एक दिन की वरक्शॉप में आपको सिफ छोटा आइडिया मिल सकता है लेकिन अगर आप उसी को ध्यान रखके आगे बढ़ेंगे तो आ करता है बहुत ही प्रोग्रेशिव पर्सन है थैंक यू सर आपका सेमिनर बहुत अच्छा लगा और बहुत ही यूस्फुल भी है सोरी यह डॉक्टर अदीति साइकेट्रिस्ट हलो कैसी है आप मैं ठीक हूं आप कैसी ठीक हूं इन्हें आप यहां लेकर आए हैं हाँ सर मैं ही क्लूस करूंगा मुझे कोई प्रोब्लम नहीं है बस उपर से प्रेशर जाता है वन सेकिंड इंस्पेक्टर श्रवन से बात कराऊ अब उम्र हो गई है भाई अगर इस सुम्र में ऐसे केस लूंगा तो दिक्कत हो जाएगी अगर किसी तरह की गणवर हुई तो मुझ इसी तरह एक दूसरा खून हुआ बिल्कुल से मर्डर दोनों केस एक दूसरे सीतने मिलते हैं डिपार्टमेंट क्या कर रही है सर भाई तुमने केस मागा मैंने तुम्हें दे दिया प्रॉब्लम क्रेट मन करो तुम्हें जो मदद चाहिए मैं दूंगा अरे तुम बताओ मैं क्या करूं तुम्हारे लिए बहुत बहुत शुक्री है सर झाल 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 मा जी, आपका बेटा पिछले दस दिनों से अलग तरह से बरताव कर रहा था, तो इस बरताव के बारे में कुछ बता सकती हैं? दीरे-दीरे वो बदल रहा है, उससे मुझसे कोई बात नहीं की, मुझे ऐसे देखने लगा जैसे किसी भूत को देखा, एक दिन अचानक मुझसे बात करने लगा, लेकिन उसके बरताव में फरक तो आ रहा था बरताव में फरक जड़ा खोल के बता सकती है? उसने काम पर जाना छोड़ दिया, घर बैठे कुछ करे ना करे, लेकिन इंगलिश पेपर आता था, वो उससे जरूर पढ़ता था, और ये बात तो मुझे मेरी बहु ने बताई थी, अचानक सिगरेट भी पीना शुरू कर द जब से विमसम एरम ने फिल्म में एक्टिंग करना शुरू किया था, तब से ये उनके परसनल मेकप मैं रहे हैं सर, और उनकी मौक के बाद से ही ये गायब हैं सर, उनका फोन भी नौट रीचबल आ रहा है, मुझे उनकी बहुत फिक्र हो रही है सर, बता नहीं कहां होंगे उसके पहले पिछले तीन चार महीनों से ही का बताव कुछ अजीब सा था, कटे कटे रहते थे सर, हॉस्पिटल में एडमेंट करने के लिए मैंने अपने भाई को गाउं से बुलाया था, सर जब मैं उनसे पहली बार मिला, वो तो मुझे अच्छे लगे, एक अच्छे इंस यह है कि वो पूरी तरह से बदल चुके थे, सर, बार-बार अपनी चीज़ों की सफाई करते रहते थे, कभी-कभी तो उनकी नजर देखकर मुझे बहुत डर लगता था, सर, अजीब तरह से देखते थे, मुझे ये बूत-वूत पर विश्वास नहीं है, सर, लेकिन उनका बरताव देखकर मैं क्या कहूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, सर, उसके चेहरे पर ऐसा कोई बदलाव दिखा था, ऐसा कुछ नहीं कहा, सर, सब नॉर्मल था, एक मिनिट, हाँ, अचानक वो ऐसी किताबे पढ़ने लगे, ऐसी किताबे पढ़ते उन्हें मैंने पहल है, एक मिनिट रुकिए, सर, ये लीजिए, सर, मुर्ती, कुछ दिन पहले इसने यहाँ क्लास रेटेंड किया था, बहुत बड़े खुन का प्राइम सस्पेक्ट है, यहाँ की CCTV फुटेज और उनकी फोन डिटिल्स मुझे चाहिए, सर, मुर्ती, उसके दोनों एड्रेस जरा चेक कर लो, ये भूत भूत के बारे में तुम्हारा क्या कहना है, भूत कुछ नहीं होता सर, उस मेकप मैंन को दस दिन से ट्रेस कर रहा हूँ, ना कोई incoming है, ना कोई outgoing है, ठीक है, उसका sim card की सेरिया में travel कर रहा है, वो track किया, सर, sim SIM card active नहीं है, लेकिन SIM activate करने वाला, फोन का IMI number है, उस फोन में SIM card डाला गया है, और उससे सिर्फ एक ही call किया गया है, 6 दिन पहले, कहां पे, होटेल रॉयल प्लैजा सर, इसका detail चाहिए, रूम नमर 208 सर, सर, गिस का है, पता नहीं सर, बाहर गये हैं, कहां गया पता है, पता नहीं, वो क्रिमनल है क्या सर, उठा के उसे जेल में डालिये, मेरी जान खा गया है, दिन में पांच बार रूम साफ करने को बोलता है, पागल, टिप्स भी नहीं देता सर, क्या हुआ रहे, भाई, इस र सर, क्या है, भाई, भाई, बाहर पता है, भाई, भाई, भ吧हर में आख करने हान गला है, उसे जेल में गया ठालिये, में बाहरmee, रहे करना देता समय को, क्या पासार, क्या बाहर्णाबेंगारा करना है, इक उता एच मेरे चैसी कोई नहीं कर दू मैं हो शगू हो जाओ के लाबता पचके रहनारे तू मेरे चलबों से मचे सारी दुनिया में धू जो चच मी मैं हूँ पाया चल जाओ के तू जो मुझ से मिलना है तो जिगर को रखना तू पर ना तेरी जान चली जाएगी अंगलेसी बोतल हूँ पर शराम देसी हूँ चड़ जाम जो मैं हाँ उत्रो फिर नहीं जीवा, जीवा, ये लग्की है जीवा, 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 ये लग्की है जीवा डिवा डिवा मैं लड़की हो डिवा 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 मैं ख्वाबों की डिवा डिवा ये लड़की है डिवा डिवा ये ख्वाबों की डिवा क्या चाहिए तुम्हें, ब्रांडी, कॉक्टेल, विस्की, हैं, ए, विंसा मुर्डर केस में तु प्राइम सस्पेक्ट है, चल देर से बात करनी है, मैं दर्शे में रहूँगा तो कुछ भी बग दूँगा, अगर ऐसा सोच रहे हो तो ऐसा कोई चैंस नहीं है, तुम से जरा के लिए मैं बात करनी है, तुम लोग यहीं बेट करो, सिग्रेट चाहिए क्या है, विंसा का खून क्यों किया, वो सब तुम नहीं समझोगे, क्यों, बस तुम जिसे राक्षेसों को समझ में आता है, उसे सबज ने सकते सिर्व, महसूस कर सकते हैं, रुद्रण ने क्लास में नहीं सिखाया क्या, ए, मुस्से अकेले में क्या बात करना चाहता था, पहले खून और दूसरे खून के बीच, इतना डिले के हुआ है, पता है तुम्हें, पहला खून, क्या बूल रहे हो, मेरे पहले खून करने के पांच मिट के अंदर तुम वहां आ गए थे, हम दोने एक दूसरे का पीछा करके फाइटिंग करके मर गए, इन फैक्ट मैं मर गया और तुम बच गया है यह यह क्या बख रहा है एक में आता हूं कंढ आता है घर बुम खाह watering similarly to toake container 게 में मेरे टूसरे कि फैक्टी से फोने करना दिए . रहा है ? कंढ आता है ? इन आता है ? आता है ? रहा हैiggerा ? है है… यह शरीर बेस्ट है यह मैं तुम्हे बाद में देखता हूं अरेस्ट करो इसको अर हम आसके निया खुम्हे बाद क्या, गाल बाद कि अ अ afterward फिर देंग our यह खुम्हेश्स अ सब्सक्राइब देखें, इंक्वारी चल रही है, जल्दी ही बताएंगे, तुम दोनों को सस्पेंट कर देना चाहिए, बड़े लोगों के रेक्मेंडेशन की वज़े से बचे रहते हो तुम लोग, सिचुएशन तो समझना चाहिए, तुम लोग अपने आपको काबू में रखकर, अपने जिम्मेदारी भी नहीं निभा सकते, इस बार तो तुम दोनों को मैं छोड़ रहा हूँ, लेकिन ध्यान रखो, युमेगो, सर ऐसे कैसे छोड़ सकते हैं, अभी देखिए वो लोग आपको मारने आए, आपने उनको मार दिया, और एक सुसाइड कर लिया, ऐसा आप बोल रहे हैं, मैं मार गया, और तुम बच गये, मैं मार गया, और तुम बच गये, पानी ऐसे नहीं पीना चाहिए, पानी इस तरह से पीना बिलकुल गलत है, बोतल में मूह लगाकर पानी पीना चाहिए, ताकि पानी गले में ना लगे, सिर्फ एक दिन, मेरे हेल्थ के बारे में मुझे एड़वाइस मत दो, प्लीज, हाज चुड़ता हूँ, ठीक है, ओके, ओके, इस बार में बात नहीं करूँगी, लेकिन बॉक्सिंग के बार में तो कर सकती हूँ ना, कोई एक ऐसी चीज है जिसके बार में आपको नहीं पता, खाना बनाना तो नहीं आता, पर सीखना है, हलो, पता नहीं भई, मैं तो देख रहा तो सुबह से भीड़ थी, यह कैसे हूँ आखे, अच्छा, सर, सर, एडवांस निरोलोजी का हेड है, नाम है नारायन, इस फिल्ड में दुनिया के टॉप तीन लोगों में से एक यह है, निरोलोजी, नर्व टेस्ट के लिए बहुत बड इनके हातों में गलफ्स थाए, जिस वज़े से फिंगर प्रिंट्स नहीं मिल रहा हैं, सर, सर, एनी क्लू, यहां क्या हुआ होगा मैं अपने अनुमान से बोलता हूँ, अले मौनिंग साइंटिस्ट वॉकिंग के लिए वहां से आया होगा, रहे हाँ, हम इनके हुआ है, एनके हुआ होगा, हम इनके हैं, सर, बहुआ है, सबस्ट के लिए वहाँ, एनके हैं,। हो चुके खून और ये खून सब में फर्क तो है रिपोर्ट से पता चल जाएगा सर इस खून में वो फसना नहीं चाहता था इसलिए गलव्स पहने थे लेकिन पहले के खून और इस खून में लिंक है ये वो खूनी हमें इनफॉर्म कर रहा है सर मुझे समझ में नहीं आ रहा है अलग-अलग आदमी खून कर रहा है लेकिन सारे के सारे खून एकी तरीके से किये गये हैं सिर्फ एक खून को छोड़कर मेरी कुछ समझ में नहीं आया सर ये कोई भूत प्रत का मामला तो नहीं है मेरी भी समझ में नहीं आ रहा है उस पहले वाले खून में भी कुछ हासिल करने का क्रोध दिख रहा था लेकिन इस केस में क्लियर कट एक मोटीव दिख रहा है से भाईया क्या हुआ सर इसका सीरियल नमर्ण नोट करके मूरिती को दो इसका अपलाएं किया हुआ डेट और डिटेल मुझे चाहिए ओके ओके यह बुक एक बार इस बुक के बारे में बताया था उसका नाम रुद्रन इस बुक से पापा बहुत इंप्रेस हुए थे उन्होंने इसे पुरा पढ़ा कि नहीं मालूब नहीं लेकिन आपको इसमें क्या इंट्रेस्ट है यह सेमिनार सुनने के लिए आपके पापा कभी गए थे नहीं हरगिस नहीं सर चांसी नहीं है वो तो इस टेन्फर से कॉल थे तो भी नहीं जाते थे इस तरह के सेमिनार में तो जाने का सवाल ही नहीं है तेंक यू वेल्काम सर सर अभी क्लास में है पांच मिनिट वेट कीजिए वो अभी आ जाएंगे जो बताय उसे फॉलो कीजिए तक एक्स्क्यूज मी सर यह आप से मिलने आये है तक यह थाणी में करूए है यह है को आए ओँम सर दिए कैसे उसलिस आध़हे है अल्रेसनल maintained जैनल कुआ है यह एल्ल राइट ओफ कुर कॉस्ड़न को क्लिए पारिशानल 좋र है आप लग को क्या हुआ पारिशानन थनीड़न को अथा बूम सक्षानल दीए नज़र आ रहे हैं आपका नाम मेस्टर कुमार हां सॉरी भूल गया था कैसे हैं मैं ठीक हुसर अगर आप बुरा ना मानों तो मैं आपसे बात पूछ हूँ क्या पूछना चाहते हैं आप स्मोग हमेशा करते हैं या कभी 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 छोड़ देता हूं फिर मैं दुबारा इसल्वर कर देता हूं अपको सइंटिस्ट के बारे में कुछ पता है क्या है करें तो साइंटिस्त मतलब कैसा सिंटिस्ट पर नाम सुना हुआ है बहुत इंप्वॉर्टन आदमी थे दिमाग की नस के बारे में रिसर्च करने वाले निउर्स थे कि वो सॉरे मैं मैं नहीं जानता उनके यहां आपके बुक थे तो मुझे लगा कभी उन्होंने आपके क्लास सर्टिंड की होगी या फिर आप दोनों की कोई पहचान हो लो नो हुआ है है अर्यों व्यूंज है कि सर कितने दिनों से स्मोक कर रहे है इसे पहले स्मोक किया था क्या नहीं सर नहीं नहीं हुआ हुआ हाँ सर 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 अपने बता ही नहीं कहां चलना है यह सर का कुत्ता है यहां साहब क्लास में तो बिल्कुल शांत रहता है यहां क्यों चिला रहा है मुझे पता नहीं सर इसको क्या हो गया है चार दिनों से तो सर को भी देखकर भोगने लगता है एक दिन तो सर को काटने को दोड़ा था इसलिए इसे यह बान कर रखा हुआ है सर को सर आप बिना गुसा किये मैज़ा कहने जा रहा हूँ सुनिये सर अगर आप पुलिस कस्टेडी में रहेंगे तो अच्छा रहेगा प्लीज मैं आपके अच्छा के लिए बोल रहा हूँ आपके लिए खत्रा हो सकता है या फिर आप किसी के लिए खत्रा हो सकते हो प्लीज, सर मेरे कहने की पिछे कोई तो वज़ा है सर इससे पहले दो लोगों की साथ ऐसा हो चुका है और वो दुनों आज जिन्दा नहीं है इसके पिछे कौन है, ऐसा क्यों कर रहा है मैं एक दम कन्फ्यूज हूँ सरे मैं क्राइम इंस्पेक्टर हूँ एक बार सोचता हूँ तो कर ही देता हूँ फिर भी इज़त से कह रहा हूँ और अगर मैंने सोच लिए कि मैं क्या करूँगा तो तुम्हें अंदाजा भी नहीं है मान हानी कर दावा ठोक कर तुम्हें मैं आसानी से अंदर करा सकता हूँ तुम सरुज से जद्ध मेरे बेजज़ती कर चुके हो, now get out देखते हैं Too many questions, लेकिन उसने एक भी सही जवाब नहीं दिया उसे बहुत ही होशियार इसे पकड़ना होगा तु मेरे हातों से नहीं बचेगा हेई, हेई, स्टोप, हेई, स्टोप, हेई, स्टोप भूए भूए, देख जिया लूए, रूए, दोए, रूए, लूए बटतु दोए, बटतु दोए एई कर दिए घ्टा começar करो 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 भाल मते पնें कर लुव करो कि अ किसी पेर्ग ख़िए? जलाँ क्यार उदरन सेर, आपका कपड़ा तो पूरा गंदा हो गया लदका के लगएएएथएएएएएबस आपका। कर द जए जै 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 कर दो कर दो है क्यों नहीं नहीं शारी हुई है क्या श्रावान इसकी बात में बात हो जो इधर लेकर आओ इसे साइन करो यहाँ पर इस प्रिंट का करेगा तू अगर मैंने मेरा पूरा बतन जपा डाला तो क्या कर लेगा तू अगर वानने प्रावन पर इधर एक आदमी अपना नाम चोड़ कर दूसरा साइं करता है तो वो दो ही सूरत में कर सकता है या तो उसकी याददाश चली गई हो या राशी वगर देकर अपना नाम चेंज किया हो और रुदरन के पास ये दोनों कारण नहीं है तो सवाल ये उड़ता है कि ये नाम किसका है और रुदरन इस नाम से साइन क्यों करता है हमें इस बात का पता लगाना है सर ये हमें कुमरा करने के एक साजिश भी तो हो सकती है न सर आप थोड़ी देर के लिए शांत रहिए हम लोग इस केस के पीछे तीन महिने से लगे हुए पहले आप पूरी बात तो ध्यान से सुनिए हमने जो किया है उसी को आगे फालो करेंगे अगर हमने अपने काम को बीच में रोग दिया तो सारी महनत बेकार हो जाएगी येस मिस्टर सुभाष ये एक तरह से सही कह रहा है अगर मिसलेडिंग भी हो तो हम इसी को फालो करेंगे बट सर किसी इंसान को ढूड़ना आलग बात है लेकिन सिगनेचर को कैसे ढूड़नेंगे इस शहर में ही कितने प्रमोध होंगे यहां तो बात पूरे देश की है सर मैं मानता हूँ जनरले हम लोग ढूड़न नहीं सकते हमारा मेन सेंटर है रुदरन उसे ही सामने रखकर जाल बिचाएंगे उसके बताव में बदलाव जरूर आया है अचानक वो ऐसी किताबे पढ़ने लगे वो तो स्टेंट फॉर से कॉल है तो भी नहीं जाते थे हेलो मैं इंस्पेर्टर कुमार बोल रहा हूं हां बोलिये सर तुम्हारे पापा किसी प्रमोध को जानते थे क्या प्रमोध तुम्हारे पापा के सथ को स्टुड़ी करता होगा स्टुडेंट कोई ऐसा सर मुझे एक्जेक्ट तो पता नहीं है आप मामी से पूछे शाद उ मैंडम आप किसी प्रमोध को जानती है प्रमोध हां हां जानती हूं इन्हीं के साथ तो काम करते थे मतलब अब वह नहीं है क्या हां उन्होंने आप काम छोड़ दिया है क्यों पता है क्या सौरी मुझे नहीं पता अगर आप इंस्टिट्यूट में पोचेंगे तो शायद पता चल जाएं ओके मैम थेंक यू अगया है कि टी कॉफी जी नहीं चाहिए ये रिसेंट्ली कंड़क्ट कियेगे कॉन्फरेंस का प्रोशर है ये जो लिफ्ट में खड़े है वो फॉरेंणर सिया नरायन है और ये जो आर्मी आफिसर हाथ मिला रहे हैं ये है मिस्टर प्रमोट चलो आखिर एक तो क्लू मिला सर कुछ चाइव अगर मगाई है हमारे लिए सर अभी ये इसी एड्रेस पर होगी या एड्रेस चेंज किया होगा आपको पता नहीं क्या इनको मरे हुए छे मैने बीच चुके कैसे मर गए नैच्रल डेट था ठीक है उनकी फैमिली में कोई है क्या कोई और तू नहीं है उनकी वाइफ है कुछ मैंने पहले वो एक कुए में बेहोश पड़ी मिली थी और अभी वो कोमा में है कंडिशन थोड़ी क्रिटिकल है सर हमारी कंडिशन उससे भी ज्यादा क्रिटिकल है कि डॉक्टर प्रमोट का कोई क्लोस फ्रेंट है जिसे हम बात कर सके एक मिस्टर वेला वेदम है उपर साइन्स लैब में जाएंगे तो वह मिल जाएंगे आप जाएए मैं इन्फॉर्म कर देता हूँ थैंक्स हाई सर, इंस्पेक्टर कुमार मरने के बाद भी परिशान कर रहा है क्या वो मेरे से दो साल सीनियर था लेकिन बहुत जादा होशियार था प्रमोद नारायन जी के यहां काम करते थे क्या लगता है यह बहुत ही बड़े किताबी कीड़े है नहीं सर प्रमोद को नारायन के इस पोस्ट पर आना बिलकुल पसंद नहीं था सर क्या सचमुष डॉक्टर प्रमोद नारायन जी से ज्यादा इंटेलिजन थे बिलकुल उनके आज पास तक भी कोई नहीं पहुँच सकता था और यह कंपलीट करके यूएसे में नियूरो साइंस में डॉक्रेट किया फिर यहां आकर उन्होंने आरवेद सिखा उसके बाद नैनो मेडिकल जॉइन किया जहां वो यूनिवर्सिटी टॉपर थे पच्चास साल की उम्र में नियूरो साइंस में बेस्ट और पहले नंबर पर आई थे वो सर उनके रीसर्च के बारे में कुछ बता सकते हैं यह बहुत सीक्रेट है मिस्टर कुमार नाराएण के पोस्ट पर कौन आने वाला है ये बात किसी को नहीं पता थी उसे रिविल करने का अधिकार मेरे पास नहीं है क्या सर, पुलिस को भी नहीं बता सकती है यह सेंटर का मामला है आप जो कुछ भी पूछ रहे हैं वो बहुत sensitive है किसी military secret से कम sensitive नहीं है सर इस case में बहुत सारी उलजने हैं जिनें सुलजाने में हम खुद उलज चुके हैं एक lead थे डॉक्टर प्रमोट जो अब जिन्दा नहीं है दिन बदिन हमारी परिशानी बढ़ती जा रही है अब अगर कोई right clue नहीं मिला तो लगता है हम mental हो जाएंगे What are you saying? आप कहा रहे हैं प्रमोट का किसी ने खून कर दिया? नहीं सर तो फिर प्रमोट ने किसी का खून कर दिया? सर इस case के बार में आपको straight बता था हूँ अगर कोई strike हो तो मुझे बताना हाँ आज से करीब 6 मैने पहले देवी नाम की एक औरत मड़ी पतम गाउ में उसका खून हुआ था जिसने खून किया था उसका नाम था दिना वो एक gym trainer है सही बोल रहे हो ये तो मुझे भी याद है दीना प्रमोद का trainer था वो धुनो एक दूसरे के बहुत close थे आप क्या कह रहे हो से दीना प्रमोद जी का gym trainer था? हाँ, यही का जितनी उम्मिद कर रहा था ये उससे ज्यादा ही मिल रहा है कैसे ये तो नहीं कह सकते लेकिन किसी ना किसी तरह से प्रमोद इसमें इन्मावल है पांच खुन हुए है उसमें जो कुछ भी मिला है उसका pattern आपको बता देता हूँ एक इंसान की मनस्तिती और उसके बरताओं में बदलाओ जो normal रहते हैं वो ज्यादा तरह अपनी साफ सफाई में ज्यादा ध्यान देते हैं अगर उसको पानी भी पीना हो तो वो ग्लास को किसी टीशू पेपर से उठाते हैं और स्मोग भी करते हैं तो वो ब्लैक केलर के सिविलेट से इस तरह के केरेटर के लोग फिजिकली और साइकलोजीकली कैसे चेंज होते पता नहीं है लेकिन जैसे इन में चेंज आता है तो ये मर जाते हैं और वो ये खून पुलिस से बचने के लिए नहीं करते हैं और कोई मामूली सा क्लू देकर ही करते हैं और काफी मुश्किलों के बाद अगर हम खूनी तक पहुँच भी जाते हैं तो वो खुद कुशी कर लेते हैं अभी जो खून हुआ है उससे अलग नारेंड का खून एक मोटिव के हिसाब से किया गया है इस केस से प्रमोट का क्या संबन्द है? बहुत सिंपल है सर देखिए लास्ट टाइम हमने एक खूनी को पकड़ा तो उसने प्रमोट के नाम की साइन की और उसके बाद उसे मिटा कर अपनी साइन की जेंटलमें आपका केस और प्रमोट का केस कहीं ने कहीं जुड़े हुए हैं इसलिए मैंने फैसला किया है कि मैं अपने अधिकारों को नजर अंदाज करके वो रिसर्च आप लोगों के सामने रख दूँ ये बात मीडिया और पबलिक को पता चली तो बहुत बड़ा हंगामा हो सकता है प्रजेक्ट है मायावन प्रमोट इसी पर रिसर्च कर रहा था एक इंसान दूसरे की कॉपी कैसे कर सकता है इसी टेक्नलोजी पर प्रमोट रिसर्च कर रहा था आप ये क्या कह रहे हैं डॉक्टर उधारन के लिए आप कौन है सर आप कौन है कुमार देखिए अगर आपसे कोई आपका नाम पूछता है तो आप क्या बोलते हैं आप अपना नाम बताते हैं और ये कैसे होता है ये नाम आपके माब आपने रखा है और आपसे जुड़े हुए सारे लोग आपको इसी नाम से पुकारते हैं ये सब आपने अपने दिमाग में स अगर हम आपके दिमाग की कॉपी लेकर बाहर आते हैं तो इसका मतलब आपकी कॉपी बनाते हैं आपकी यादाश्ट यानि आपकी जो मेमरी है अगर उसे बायोजिकल टर्मों में बताया जाए तो दिमाग के अंदर जो रसायन है वो अलग-अलग तरीके के होते हैं और इन कुआक के दौरों में इस रिसरच को चूहों के उपर किया गया था इनसान के दिमाग का जो बरताव है वो चूहों के दिमाग के बरताव से अलग नहीं होता चूहे के दिमाग में जो भी information बंती है एक electrical current का इस्तिमाल करके और silicon injection ढालकर nano transmitter के द्वारा दिमाग के अंदर उसे हर सेल में जमा कर दिया जाता है एक बार कॉपी करने वाले प्रोसेस को एक्टिवेट करने के बाद तुरंत वो नियूरो ट्रांस्मीटर जो दिमाग के अंदर है या जो भी यादाश्थ है वो फाइवर आप्टिक केबल के जरिये बाहर आ जाता है बाहर आकर चुहे की दिमाग को कम्प्लीट्ली डिसॉर्डर कर देता है वो यादाश्थ हाट डिस्क में कॉपी हो जाता है सिंपल तरीके से समझना है तो यह समझिए कि एक टेप में जो एनालोग साउंड है उसे डिजीटल सी डी में कॉपी किया गया हो नारयन्ट से पहले जो CEO था वो इस टेखनोलाजी से काफी इंप्रेज था प्रमोद की इस टेखनोलाजी से वो काफी इंप्रेस था और उसने प्रमोद को पर्मिशन दे दी कि वो इसके लिए एक अलग लैब बना सकता है प्रमोद ने काम शुरू कर दिया अगर किसी इनसान पर एक्सपेरिमेंट करते हुए कोई गड़बड़ी हो जाती है तो इनसान पागल हो सकता है या वो कोमा में भी जा सकता है और फिर उसके बाद मर भी सकता है प्रमोद के दिमाग में इस रिसर्च का ऐसा जुनून सवार था कि उसे इस बात की भी चिंता नहीं थी कि किसी इनसान की जान जा सकती है इन फैक्ट वो अपनी जान की परवा भी नहीं कर रहा था लास्ट में उसने अपने उपर ही वो इंजेक्शन लगा कर दिमाग को ट्रांसफर करने की कोशिश की अपने फिजिकल ब्रेन को डिजिटलाइज करके उसने हार्ट डिस्क में कॉपी करके रख लिया अब एक बात आप लोग ध्यान से सुन लिजे जैसा प्रमोद ने किया इस कॉपी को रखकर अगर आप मर भी जाते हैं तो ये कभी मिट नहीं सकता सही शब्दों में कहा जाए तो आप अमर हो गए सर इस तरह के एक्सपरिमेंट अगर आदमियों पर किये जाएं तो कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होंगे न नहीं वो इसलिए उनका जो इन्वेंशन है वो इतना एक्कुरेट है कि लास्ट दिन भी जब वो हमारे साथ था तो उस दिन भी उसके दिमाग में इंजेक्ट किया हुआ वही जेल था जो आज तक हम सब के लिए एक बड़े ही ताजूब की बात बनी हुई है वो यह है कि एक आर्मी मैन को गोली लगने के बाद भी वो 30 सालों तक जिन्दा रहा जबकि उसके शरीर में किसी तरह की हरकत नहीं थी इस तरह से इंजेक्शन को शरीर के अंदर डालने के बाद जिन्दा रहा जा सकता ये उन्होंने प्रूब कर दिया पर ये प्रमोद की बदकिस्बती थी कि पुराने CEO का ट्रांसफर हो गया और नाराइंट ने CEO बनकर उस कुरसी पर बैट गये इस रिसर्च को आगे बढ़ाने के लिए प्रमोद ने नाराइंट से अप्रूबल मांगी एक दिमाग के अंदर के डाटा बेस को दूसरे दिमाग में इंपोस कर दिया चाहे तो समझ लिजे कि हमने मौत को भी जीत लिया पहले यह बताओ कि इससे तुमारी क्या समझ में आया पहले आप बताईए कि आपने क्या समझा आप तो खुदी मिनिस्टर के रेकमेंडेशन से यहां बैठे है प्रमोट प्लीज इससाइन की मदद करने के लिए होना चाहिए ना कि उसे खत्म करने के लिए ठीक है मैं रिजाइन करता हूँ मैं सिर्क तुम लोगों की तरह यहां पर बगार लेने नहीं आता मुझे एक रिसर्च अप्रूबल के लिए इसके सामने गिड़गडानी की जरूत नहीं है कैसे करना है मुझे पता है बाद में इस रिसर्च को आगे बढ़ाने के लिए उसने हमारे डिपार्टमेंट के मिनिस्टर को एक्स्प्लेन भी किया हे बगवान प्रोजेक्ट माया वन वैसे ये बताओ कि तुमने सोच कैसे लिया कि मैं तुम्हारे इस प्रोजेक्ट को रिकमेंट करूँगा सर मैं इस प्रोजेक्ट के जरिये आपको हजारों साल जिन्दा रखूँगा यहां तक कि अब्दुल कलाम के ब्रेन को भी मैं जिन्दा वापस ला सकता हूँ आप नारायन जैसे लोगों को रिक्मन करते हैं और उन्हें इंस्टिट्यूट का CEO बना देते हैं जिसके वज़ा से हमारा साइंस और टेक्नोलोजी इंप्रूव नहीं हो रहा है और अब तुम कह रहे हो कि दिमाग के अंदर भी घुसना चाहते हो क्या घटिया प्लान लेकर आयो तुम तुम इंसान नहीं हो यह बताओ एक इंसान के आधार को मिटा कर तुम उसके अंदर जीना चाहते हो वो भी हजारों साल तक क्यों मात से डरते हो क्या तुम्हारे इस रिसर्च की वज़े से एक आग्मी इंडिफिनिट कोमा में बढ़ा हुआ है ये तुम्हारे रिपोर्ट में है क्या इसलिए मैंने तुम्हारे जैसे लोगों को सुपर्वाइज करने के लिए ही खुद मिनिस्टर नारायन को रिकमेंड किया है ये बताओ साइ इसको मिस्यूज करना तुम कोई साइको हो क्या पुराने जमाने के बाबा लोगों को तो जानते होगे जो एक शरीर छोड़कर दूसरे शरीर में घुम्ते थे लेकिन उन्होंने कभी भी उस रहत्यकों दूसरों को नहीं बताया जानते हो क्यों ताकि तुम्हारे जैसा तो कुछ भी कर सकता है लेकिन तुम खुद को भगवान बनाने की कोशिश मत करो समझ में तो आ गया ना वैसे आज कल के पॉलिटीशन की बाते किसी को समझ में नहीं आती है तुम्हें अगर छोड़ दिया ना तो तुम मेरे दिमाग में घुजकर ये प्रोजेक्ट किसी तरह से ओके करवा ही लोगे इसलिए मैं मिस्टर नारायंड से बोल कर इस रिसर्च को अभी के अभी बैन करवाता हूँ ये तो समझ में आ गया आउट उसके बाद उससे मेरा कोई कॉंटेक्ट नहीं हुआ उसकी मौत की खबर भी मुझे न्यूस से ही मिली और जैसा तुम लोग कह रहे हो उसके हिसाब से तो वो अब अमर हो चुका है ऐसा संभव है सर बोलेगा तो पता चलेगा इसके शू निकालने का स्टाइल बिलकुल वैसा ही है सिगरेट भी लेफ्ट हैंड में ही पकड़ा इसने प्रोज जैसा लगता है ये आपका पास्वर्ड यूज करके और्थराइजेशन लेकर आई हूँ मैं इसका नाम है ट्रूथ सेरम इसे अगर किसी के अंदर इंजट किया जाएगा तो फिर उसके दिल की सचाई बाहर आ जाएगी लेकिन हमारे देश में अब तक इसका इस्तेमाल नहीं हुआ है क्योंकि कानून से हमें पर्मिशन नहीं है इसलिए अगर आप बाहर से ये दवा लेकर इसकी सचाई उगलवा भी लेते हैं तो कोट में माने नहीं होगा ये केस तो कानून के दाएरे से बाहर लग रहा है हम इसके सचाई को पहले बाहर लाते है ओके सर्ण या गो हैड इस दवा का सिर्फ एक ही बार इस्तमाल हो सकता है अगर इसे दुबारा इस्तमाल करना है तो इसके लिए कुछ दिन का गैप चाहिए प्रमोध प्रमोध मैं कौन हूँ तुम जानते हो ना तुम्हारा कलीक वेलाव डम सुन रहे हो ना प्रमोध तुम्हारी मौत नेचुरल थी या फिर तुमने खुदकुशी की खुद खुदकुशी क्यों क्यों कि तुमने खुदकुशी हाँ प्रमोध यह दवा इससे सहन नहीं होया है बहुत जल्दी असर कर गया है अपने दिमाग की कॉपी से तुम दूसरे का दिमाग कैसे चलाते हो प्रमोद? कैसे तुम दूसरे के दिमाग को ओवर टेक कर सकते हो? जानने के लिए मैंने अपनी जान ले ली थी, खुद कुशी कर ली थी। मेरे मरने के आखरी वक्त में मेरे अंदर का जो बैक अप था वो सेटलाइट के जरिये दीना के माइन में रखे ट्रांस्मीटर के अंदर इंसर्ट कर दिया गया था। यह इसका पहला स्टेप था कि द जो भी पहले से मौजूद था वो सब लूज हो जाएगा और फिर मेरा दिमाग जो उस ट्रांस्मीटर में है वो उसके दिमाग में कॉपी हो जाएगा और जब दीना को होश आएगा तो मैं उसके अंदर मौजूद रहूंगा एक नए इंसान की तरह। मैं जब तक दूसरे के शरीर के अंदर मौजूद रहूंगा तब तक मेरी हार्ड डिस्क में जो भी अक्टिविटीज हैं वो मेरी लैब में अक्टिविट होती रहेंगी और हार्ड डिस्क में अपडेट होती रहेंगी वो तो ठीक है लेकिन तुमने जिम ट्रेनर की वाइ तुम जैसे आदमीं के साथ तो रहना ही मुश्किल है चले जाओ यहांसे एक्ट्रेस विम्सा उसे क्यों मारा यह तुम भी जानते हो थैंक यू बिल दे देना यह क्या आदत है तुम्हारी साफ तो है यह यह कोई लैब है या केमिकल है जब देखो साफ सफाई करते रहते हो आदत से मजबूर हो हम लोगों को आउटिंग पर जाकर लाइफ एंजॉय के काफी दिन हो गये हैं वैसे हम दोनों 25 आनिवरसरी को ही आउटिंग पर गए थे आप तो लगता है जब 50 आनिवरसरी होगे तब ही कहीं बहार जाएंगे सिंदगी का आधावक लैब सर चिंसम में सिमट कर रहे गया है हमारे आसपास जो खोपसूरत चीजें हैं उन्हें मैसूस करना भूल गए हैं प्रमोध आसपास के खोपसूरत चीजों को इन्जॉय करने का वद्धा क्या है और और सॉरी आम सो सॉरी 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 हंदी हो क्या लिसन आई सेट आम सॉरी अरे तुम सबको अकल नहीं है क्या देख कर चलना चाहिए ना लेकिन ऐसे तुम खुद यहां पर रहते हुए दूसरे के शरीर में कैसे रह सकते हो यह समझ में नहीं आ रहा है मुझे देना के जरी मेकप मैन की बॉड़ी को उठाकर मेरी मेमरी में जो भी था वो मेकप मैन के दिमाग में कॉपी करके डाल दिया गया मेरे मरने के लास्ट टाइम में उस मेकप मेन के दिमाग में ट्रांस्मिटर को एक्टिवेट कर दिया गया तो उसका शरीर मर जाएगा और वो जिन्दा हो जाएगा उसी तरह मेकप मेन के मरते ही रुद्रन के शरीर में जिन्दा हो गया जरुद्धरन को मरना है ताकि मैं दूसरे के शरीर में जा सकूँ ये तुम कैसे करोगे और कहां करोगे ये सब मेरी लैब में हो सकता है आराम से तुम्हारा लैब कहां पर है माई लैब तुम्हारा लैब कहां पर है माई लैब प्रमोद तुम्हारा लैप कहा है अगला का उने वो पुछो अब जो तुम कुदकुशी करोगे तो किसके शरी में एक्टिवेट होगे प्रमोद किसके शरी में एक्टिवेट होगे प्रमोद कम आन डॉक्टर बोलो कम आन डॉक्टर कम आन प्रमोद प्रमोद डॉक्टर प्रमोद कमार किसके शरी में एक्टिवेट होगे कौन होगा वो अगला टेल में प्रमोद करने जा रहे हो किसे किसे प्रमोद कौन है प्रमूद ने किसको टागिट किया है ये पता नहीं चला तो सारी मेहनत पर पानी फेरी जाएगा अभी टाइम वेस्ट नहीं करना है साइंटिस्ट प्रमूद उसके दोस्त और उसके रिलेटिव्ज उसके स्टूडेंट्स स्टाफ और कौन-कौन है पूरी लिस्ट निकालो सामने वाली घर की ओरत कौन से हॉस्पिटल में एड्मिट है स्टाफ यहीं है सर यहीं ने लिजिए सर इधर करना है पाश्य मैडम मैडम कौन ही यह डाक्टर प्रमूद की वाईफ है कोमा में कोमा वैसे इनने पहले कभी होश आया है कि दूसरी नर्स कहतो रही थी कि पलक जपकाई थी पर मैंने नहीं देखा मैडम आप इतना भी नहीं दे सकती तो यहां पर क्यों है अरे चुपर वियर सिर्फ यहीं पेशन नहीं है दूसरों को भी देखना होता है तो पेशन को जाकर होंगे सर इतनी सारी प्रोफाइल्स हैं प्रमोट का अगला टार्गेट को ने कैसे पता चलेगा हां क्या हुआ है क्या हुआ कि साइकलोजिकल अनालेसिस के मताबिक आप लोगों ने मुझे 135 लोगों की फोटोस दी है उनमें से टॉप के पंधा लोगों को फिल्टर किया है जिनकी फोटोस इस फाइल में हैं ये लोग मेडिकली हेल्दी और दाकतवर हैं सोसाइटी में लोग इनकी काफी रिस्पेक्ट करते हैं इन 15 लोगों में हम जिससे भूल रहे हैं वो टागेट है या नहीं यह हमें सिर्फ रुद्रण ही बता सकता है यह क्या है आप जानते हैं मिस्टर रुद्रण पॉलिग्राफ सच्चा उगलाने के लिए दवा ही दी जाती है और वो ही कर रहे हैं जैसे मैंने एक्सपेक्ट किया था वैसी पल्स रेटिंग में रुद्रण ने हमको हरा दिया पहले उसका पल्स रेट बिल्कुल ठीक जल रहा था उसमें किसी तरह का कोई फलक्टुएशन नहीं हुआ सर यह जो पॉलिग्राफ टेस्ट है वो सिर्फ नाम के लिए है उसके पीछे एक और टेस्ट चल रहा था फेस रेडिंग में उसके फेस रियक्शन से हम यह महसुस कर सकते हैं कि उसके मन में क्या चल रहा है लेकिन अगर उसको इस बारे में कुछ पता चल गया तो वो अपने फेस रियक्शन को भी कंट्रोल कर सकता है इसलिए उसे पॉलिग्राफ टेस्ट कहकर उसके फेस रियक्शन दूसरे कैमरे पर कैच किये जाएं यह यह फेस रिडिंग रिपोर्ट विंसेंट नीरलोजिस्ट को दिखाएंगे इस वीडियो में 3.08 नीटन में एक बार वो रियक्शन है और आपकी फोटो में 3.22 रियक्शन है और उस फोटो में जिसमें परमोद ने आर्मी आफिसर के साथ हाथ मिलाया है उसमें उसके चेरे पर दो बार घबरहाट साफ साफ देखी जा सकती है ये कॉन्फरेंस फोटो में दिखाया गया वो आर्मी आफिसर मेजर सत्यम है सर्च से पता चला है कि मिस्टर सत्यम और प्रमोद कॉलेज से क्लोज फ्रेंड्स है और कल सुभा मेजर चेन नहीं आ रहा है सर किसी तरह हम उसे समझा सकते हैं ये मुझे यकीन है सर अगला टागेट मेजर सत्यम भी हो सकता है सिर्फ भरोसा दिलाना काफी नहीं है कुमार क्योंकि वो आमी मैन है उन्हें कॉन्फिडेंस में लेने में बहुत रिस्क है लीगली आगे बढ़ने में शायद अपने पास सारे एविडेंस नहों हमें पता होना चाहिए कि हम जिस रास्ते पर चल रहे हैं वो सही है सर क्योंना हम ऐसा करें रुद्रा के सामने जाकर ऐसा कहें कि मेजर सत्यम ही तुम्हार अगला टागेट है ये सुनकर वो टेंशन में आए और सुसाइट की कोशिश करे तो कंफर्म हो जाएगा सर चुपकर ना तू ये भी करके देख लेते हैं सर सिरीसली बूल रहे हो आप येस दूसरा कोई रास्ता नहीं है हमारे पास करके देखते हैं क्या प्रमूद मेजर के बरे में बता दिये तुमने पॉलिग्राफ टेस्ट एक डमी था लेकिन फेस रेडिंग के जरीए तुमने सब कुछ बता दिया मेजर सत्यम ही अगला टागेट है ना वन आटोग्राफ प्लीज आप क्या करना है इसने तो अपने फेस के जरीए सब बता दिया फिर भी सर एक बार जरा रूबरू देख तो लीजे सर सर प्लीज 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 अभी यह गुसा नहीं करेगा इसने तो सच बता दिया ना चलो फिर निकलते हैं चौड़ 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 की यहाँ चौड़ कौड़ कौड़ मुआप सबसे er को ना मुआच कौड़ कौड़ क्या बोल रहो कन्ना अगर जिन्दा बज गया तो ठीक है नहीं तो इन्हें जो गोली लगी हुई है वो शरीर के काफी गहराई में लगी है तो हमने अभी तो ठीक कर दिया लेकिन जक्म थोड़ा सुख जाए तभी कुछ कह पाएंगे थैंक्स दॉक्टर जो लोगों को confidence देते हैं वो खुट क्यों suicide करेंगे सर्व ये सच में suicide attempt है या पुलिस का encounter ऐसा आप लोग सोचते हैं इसका जवाब मेरे पास नहीं है सिटी में serial killing हो रही है इसके बारे में आपका department क्या action ले रहा है सर् बताइए सर् एक मिनट रुके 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 इंक्वाइरी अभी चल रही है आपके सवालों का जवाब ज़रूर मिलेगा ये मेरा वादा है आपसे सर मेजर हमारी बातों पर यकीन करेगा क्या सर ऐसी बाते सोचकर हम खामुश नहीं बैठ सकते हैं हमें पहले अपने आपको इंट्रड्यूस करके इंसे appointment नहीं पड़ेगा appointment लेकर और क्या कर सकते मूरती वो आर्मी officer है हम उसे ऐसे डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं हर एक घंटे में आपडेट करते हैं साचुरेशन चिक करते हैं इंजेक्शन भी देते हैं ओके लॉट्ब्चा, उट्चा, उट्चा, उट्चा ड्राइख्ग! ड्चुर! बखिखे कैं भूाइर, और फिए की काया अरूव एक्षनला मुत भाइर वेल्कम वेल्कम क्या बात होगी सेर सेर एक्सक्यूज में सर प्लीज सर एक मिटिंग सर सर हमें कोई एक क्लू मिल जाए तो हम उस पर प्रोसीड कर सकते हैं अगर हमने रुदरन को नहीं उठाया होता तो अब तक हमें एक भी क्लू मिला होता सर देखो हमें जो आक्शन लेना था हम ले चुके अब जो करने वाले हैं उसे क्लिरली समझ लो वो कोई साधान आदमी नहीं है एक मेजर है वो अगर उससे घुसा आ गया तो हंगामा खड़ा हो जाएगा एक मीटिंग सर नो क्या कुमार मुझसे मिलने की बहुत कोशिश कर रहा इवनिंग फोर उक्लॉक आमी केंपस में आ जाना वही मिलते हैं वही मिलते हुआ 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 मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं जो चाहूं वो कर सकता हूं बन गया ना मैं मेजर It's a power अगला मिनिस्टर बन सकता हूं उसके बाद प्राइम मिनिस्टर भी बन सकता हूं इतना ही नहीं American President भी बन सकता हूं क्या हुआ कुमार मैं अभी और हजार साल जीने वाला हूं मुझे मौत नहीं आएगी तुम्हारे एक जनम में अपनी पांच जिन्दकियां चीली है इसलिए मैं कहता हूं भाग जाओ इतनी तकलीफ उठा कर जंग मत लड़ो पॉटोग्राफ चाहिए क्या बॉइज तुम जो कह रहे हो वो बहुत शॉकिंग है हमें किसी भी हालत में उसके लैब को ढूणना होगा उस हार्ट डिस्ट को डिस्ट्रॉई करना होगा अब हमें टीम बन कर काम करना है एक टीम जो ये पता करे कि वो कहां जाता है और किस से मिलता है दूसरी टीम ये पता करेगी कि उसने उसका लैब कहां छुपा कर रखा है और तीसरी टीम आंगरे के रिपोर्ट पर वरक आउट करेगी जितने भी officers, detectives, retired police officers सबका इस्तिमाल करेंगे थोड़ी दिर पहले इने होश आया था, इसलिए मैंने आपको कॉल किया थोड़ी दिर पहले ये होश में थी, लेकिन ये फिर से भी कोमा में चली गई है मैडम, अपने husband के बारे में कुछ बता सकती है क्या, मैडम मैडम, ये क्या है? सर, क्या लिखा है? कुछ तो गोल-गोल लिख कर दे दिया है कॉइन, चांद, क्या है? कुछ समझ नहीं है अरे लेकिन वो तो सीडी? तुम थोड़ी दिल बैट जाओ क्या हुआ सर? बच्पन में जब ये कुवे में गिरा था, ये उसी का डर है इसके दिल में वो डर अब भी बैठा है अभी तुमने, अभी तुमने कुछ बोला क्या? यही कि तुम कुवे में किर गए थे और जख्मियों वो कुवे में भी तो हो सकता है ना? वो जो गूलाकर का बना करती है डॉक्टर प्रमोद के घर के पीछे भी एक कुवे में है ना? इग्जाक्टली इमिडिटली अभी उसे चेक करता है सर कुवे मिल गया है इसमें तो कुछ भी नहीं है सर उसे उपन कर सकते हैं? सर, अदर कोई चेमबर लगता है उसको ट्रील करके खुल दो अच्छे बात है सर अच्छे बात है उसके कोईक्टलक कर उस नहीं हाँ इसुआ कोईक्टल उसी । पर नहीं है पादेयर्फ इस डिप्टल सर ऑ manifested मेजर सर इसे में आपकी जान है ना अब देखते हैं हजार साल कैसे जी हो गए एक दम ऐसा ही था हमारे यहां का लैब भी बिलकुल ऐसा ही है बस स्ट्रक्चर थोड़ा बदल दिया है नहीं तो कोई डिफ्रेंस नहीं है लेकिन एक बात यहां पर थोड़ी अलग दिख रही है अब मिस्टर कुम्रन इट्स हीर तो पासवर्ड प्रोटेक्टेड है यह आप किसी हैकर ग्रुप को जानते हैं अब किसी है बिलकुल भी नहीं सर इसमें एक स्ट्रॉंग रेंडम पासवर्ड जेनरेटेड है इन एवरी फाइब मिनिट्स इट चेंजिंग बड़ी फ्रिकोएंट्ली सर यह क्यों बार-बार फोन कर रही हो सर एक मिनट घर से फोन है क्यों बार-बार फोन कर रही हो है क्या हुआ रो क्यों रही हो अरे कुछ बोलो भी यहां पर सिगनल ठीक से नहीं आ रहा होल करो बाहर आ रहा है वीडियो कॉल किसलिए सुनिया जी मैं जो बोल रही हूं से ध्यान से सुनिये अरे क्या हो गया रो क्यों रही हो अब भास जाएंगे वहां से निकल जाएंगे किसी भी तरीके से अपने बच्चों का बचा लीजिए प्लीज हुआ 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 हु प्रब एकुड़ गाल सर अब एक ही सॉल्यूशन है जहां से पासवर्ण जनरेट किया गया है अगर उस कंपनी के बारे में कुछ कर सकते हैं सर इसको तोड़ दें क्या अगर हमने इसे तोड़ा तो यह फट सकता है सर यह कोई सिनेमा की स्टोरी नहीं है बॉस सर यह सिनेमा से भी खतरनाक स्टोरी है अजय अजय सर यहां का क्यू बॉक्स कहां चल गया पता नहीं सर करना सर आकर गया है कि दो क्याद क्या आकर दो कि तोस सर का क्या क्या भाप आक ब समधे सर दक से वैंसे बना साहीं में का थेंसे सर का सेर, मेरे बच्चों को कुछ मत कीजियेगा कर दो मेरे एक भाम झाल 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 अगर कुछ कम लोग आते तो पूछ सकता था कि आप लोग क्या खाना चाहेंगे यू आर अंडर अरेस्ट मिजर हमारे पास एविडेंस है ओ डॉक्टर प्रमूत के लैब के बारे में हमें सब कुछ पता चल चुका है झाल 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 प्लीज यहां सब कोई मेरी इज़त करता है अपने आदमियों से कह दो कि जरा तमीज से पेश आएं सुन्य जी क्या हो रहा है यहां डिनर तयार रखना मैं रात को वापस आता हूँ गाड़ी निकालो चलो हर जगा पर नाका बंदी कर दो आप मेजर होकर यह सब क्यूं कर रहे है यूनो सम्थि धरती पर जन्म लेने के बाद इनसान हमेशा एकी चीज के बारे में सोचता है कि वो अमर हो जाए आप मुएऑ यूख अद में और भूंअक हैजाल चिर्ग्टलनलटीज डिसलस्ट्म अका लाल घैजाँ अटमर् – ौक ट्यूँ चाहर हमें डंट म्यूश अच्टलट जाहरा है बाढ़ में ललत इनसाटर को रखना अटना ऐसल्सरम वेरी नप्रेडिकतबल करेंगा नप्रेडिकतबल किसे बचकर कहां गया होगा कि कहां चला गया इसलिए हमने एक स्पेशल लैब क्रियेट किया था है हम लोगों ने जो अब तक चेक नहीं किया वह उसका लैब है जल्दी से चलते हो वहां पर पोलिस और मेजर के बीच जो मुट्वेड हुई थी उसमें स्वंग नुलू पेट प्रोल पंपे कुछ काम करने वाले कर्मचारी घायल भी हो चुके हैं इस एरिये के पुलिस और पब्लिक के बीच में हंगामा मचा हुआ हुआ है हलो नमस्कार सिट डाउन बैठ जाईए वो क्या बोलते हैं कैसे हैं आप केजा कि रचेट हैं, हम्हा कि है आप चाह्या कि द्वाग्यार, मान बैटाव दमा के पेश्युटों थारिए इसने पहले पानी पीलो अगर आपको छोड़ देंगी तो हमारे पिताजी को वह मार देंगे सर जल्बाजी मत करो यह गन तुम्हें किस ने दिये देखो तुम्हेरे भाई को भी दमा है सांस भूल रही है इसके इने लिर कहा है नहीं बैको आगया जल्दी करो system activated power resoluts is functioning norman move fingerprint authenticated position hard disk brain scanner activated brain scanner ready to function प्रुक जाओ, नहीं तो मैं मार दूंगी, प्रुक जाओ, मैं गोली चरा दूंगी जात जाते हे जाते हैं प्रुक जाते हैं को जाते हैं जहदे प्रश में चे खिया खिर अप। अरफ ए्द प्रफ शर एफ जेंगेंत भलोकते खिशेंगें रफ प्राinvest में अवप। क्रुछ छो carrying शुड़ झाहाा भूओर दोन्ह न भो सिन अत्यान खेपियोग न गुछेश को अरे गूसें हम 10 तो कि 양न्हे की था से घक्त कु एधिAS को अँ़ अँ़ उट अए लुट अँ़ हुँ फग्他ग पुझ ऐसने जिसके अirensा हुँ हुँ आसने असने फे झाल बुक अाल भ्र रहाँ! ह expressions पर दो बुकिन आई परस्ध बिस्ट बॉस्जब। निए परस्दट बॉस्थिए। भी बॉस्ट बर्फ्रट।र्ट्ब। अ Պ слушत युदू अब ये मत बोलना कि मैं नहीं मार सकता देख क्या रहो मारो खुली कमार शूट मी शूट मी एई प्लीज कुमार कुमार देख क्या हो वारो खुली मुझे कमार शूट मी शूट मी शूट कुमार कमार शूट मी शूट मी कुमार शूट मी शूट शूट हुआ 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 दो unf実 हुआ हुआ हुआ